श्रील प्रोपाद की जै शिमद भागवतम सकंद एक अध्याय दस और श्लोक संख्या पच्छीज यदाहि धर्मेन तमोधियो नृपा जीवन्ति तत्र शही सत्वत हकिल धत्ते भगं सत्यम्रितं दयाम्द यशो बावायरूपाणि यद द्युगे द्युगे एसी वक्ति वेदान्त स्वामी श्रील प्रोपाद के द्वारा, शब्दार्त, ट्रांसलेशन और तात्परिया श्रील प्रोपाद की जै यदा जब भी ही निश्चे ही अधर्मेन लगता है पर यहां पे यदा ही अधर्मेन है यदा ही अधर्मेन ऐसे है अधर्मेन इश्वर की इच्चा के विरुद्ध तमोध्य तमोगुण व्यक्ति रुपाह राजा या प्रशाशक जीवन ती पश्मों के समान रहते हैं तत्र तत्पश्चात एशह वे शिमत भागवतम ही केवल सत्वतह दिव्यकिल निश्चे ही धत्ते प्रकट होता है भगम परमशक्ति सत्यम सत्य रितम सकारात्मक्ता दयाम दया यशह अध्वुतकारी कलाप भवाय पालन हेतु रूपाणी विबिन रूपों में दधत प्रकट यूगे विबिन तनकालों में यूगे तथा यूगों में जब भी राजा तथा प्रशासक तमोगुण में स्थित पश्वों की तरह रहते हैं तो श्री भगवान अपने दिव्य रूप में अपनी परमशक्ति सत्य रित यानी को प्रकट करते हैं शद्धालों पर विशेश दया दिखाते हैं अद्बुत कारिय करते हैं तथा विबिन कालों तथा यूगों में आवशक्त्या नुसार विबिन दिव्य रूप प्रकट करते हैं प्रकट करते हैं वो लिखा गया है यहां पर वो बोल रहे हैं ठीक है यह श्लोक कब से आ रहा है द्वारका के लिए भगवान प्रस्थान कर रहे हैं तो सारी महिलाएं चर्चा कर रहे हैं कहा कि हस्तिनापुर की, तो महिलाय चर्चक कर रही हैं, यानि कि सब की पत्निया वगर हैं, तो वो भगवान के गुणों के बारे में जानती हैं, कि भगवान कौन है, कब आते हैं, क्यों आते हैं, तो कह रहे हैं, ये बहुत अच्छा कारण बता रही हैं, कि जब राजा या प्रशाशक या जो भी है, जो रूल कर रहे हैं कंट्री को, जो देश को चला रहे हैं, राजी को चला रहे हैं, वो पशु की तरह बन जाते हैं, अर्थात उनके में कोई नियम नहीं रहता है, कोई विचार नहीं रहता है, सतोगुन नहीं रहता है, उनका जीनिक धंग या जो शक्ति के रूप में प्रकट होते हैं, और जब प्रकट होते हैं, तो शद्धालू के उपर कृपा करते हैं, और बहुत सारे कारी करते हैं, अद्बुत कारी करते हैं, जो जरूरी है वो सब कारी करते हैं, जब भगवान प्रकट होगे न, तो सिर्फ एक कारण नहीं होता है, क हर तरह के कार्य करते हैं, जो व्यवस्ता को ठीक करने के लिए आवश्चक है, जैसे दुष्टों का नाश करना, जो अच्छे अच्छे लोग हैं, सादो पूरुष हैं, उनको इनकरेज करना भक्ती में, कैसे आगे बढ़ोगे ये बताना, या फिर शास्त्रों के बारे में च इत्यादी, बहुत कुछ करते हैं, और फिर वो लीला को समेट के चले जाते हैं, तो प्रभपार लिखते हैं, जैसा कि उपर कहा गया है, दृष्च जगत परमेश्वर की संपत्ती है, यह श्री ईशो परनिशत का मूल सिद्धानत प्रतेक वस्तु परमेश्वर की संपत्त इशा वाश्यमिदम, सर्वम, यत्किंच जगत, त्याम जगत, तीन त्यक्तिन भुंजिता, माग रिधा कस्य स्विद्धनम, तो इशो पनिशत में बता रहे हैं कि सारी संपत्ति किसकी है, भगवान की है, इसलिए उसमें से उतना ही लोज इतना तुमें आवश्यक है, तो संपत्ति है, अतेव किसी को उनकी संपत्ति हडपनी नहीं चाहिए, ले ले हम खुद और उसका खुद प्रयोग कर लें, इसलिए हमारे आचारे गण सिखाए हैं कि जो भी खाओ, भगवान को बोलके कि भगवान यह आपका है, पहले आप खालीजे, फिर हम खाएंगे, जि चीज भगवान को समर्पित करके लेना चाहिए, तो उन्होंने कृपा पुर्वक जो कुछ दिया है, उसे स्विकार करना चाहिए, अतेव या प्रिफ्वी या कोई भी अन्यग्रह या ब्रह्मांड एक मात्र श्री भगवान की संपत्ति है, जितमी चीज हमें दिखाई दे रहे हैं, मनुश्य, वशू, पक्षी, पहार, नदी, घर, जमीन, जैदार, यह सब कुछ भगवान का है, एक मात्र, सारे जीव निश्चा ही उनके अन्शिया संताने हैं, और इस प्रकार उनमें से हरे एक को अपना नियत कारे करने हैं, तो उनकी दया पर जीने का अधिकार है, हम सब उनकी संतान है, जैसे हम सब संतान है, वैसे वरिक्ष भी उनकी संतान है, जंगल के अशू भी उनकी संतान है, कीडे, मकोडे, रिप्टाइज, जो होते हैं, सब भगवान की ही संतान है, अगर हमको जीने का अधिकार है, तो उनको भी जीने का अधिकार है, ऐसी श पशु भी तो राजा के राज्य में मनुष्य रहते हैं, तो पशु भी तो राजा के ही राज्य में रहते हैं, जैसे मनुष्य जनता है, राजा उनकी रक्षा करता है, न्याय दिलाता है, वैसे ही पशु भी राजा की जनता है, उसको भी न्याय दिलाने का कार्या राजा को क करना चाहिए ऐसा नहीं कि रोपा दिखते हैं कई जगह पे ऐसा नहीं कि मनुष्य के लिए तो बहुत कुछ किया और कसाई खाने खोल दिये उसमें स्लोटर हाउस में सारे जानवर कट रहे हैं पशु कट रहे हैं पक्षी कट रहे हैं या फिर बक्रा बक्री जो भी है अधिकार नहीं है मनुष्य को करने का और अपना नियत काले करना चाहिए हमको जो मिला है और हम जितना उसमें से जो हमारे पास अधिकार में है उस कि अधिकार है इस चीज़ पर मेरा अधिकार है तो अधिकार बहुत याद रहता है सबको मेरा अधिकार है पर करतव यह बहुत कम लोगों को याद रहता है जबरतर लोगों को क्या याद रहता है अधिकार जैसे आजकल सरकार ने नियम बनाया है कि माता पिता के संपत्ति पर पुत्री का अधिकार और पुत्र का अधिकार बराबर है है न, ऐसा नियम बनाया है तो यदि ऐसा नियम बनाई है सरकार ने ठीक है माल लिया जाए वेदिक संस्कृति तो नहीं है पर माल लिया जाए ये नियम तो पुत्री को फिर पुत्र की तरह अपना कर्तव भी निभाना पड़ेगा ऐसा नहीं कि समपत्ती लेके बाटने तो चले आए और जो सेवा करने का समय आया तो बोला कि नहीं भाईया सेवा तो आप करेंगे हम तो केवल प्रॉपर्टी लेकर जाएंगे आएंगे और बाट के लेके चल देंगे फिर ये नहीं चलेगा तो पहले आता है कर्तव या बाद में आता है अधिकार पहले माता बच्चे को बहुत प्यार से रखती है और पालन पॉशन करती है उनको खिलाती है पिलाती है सापसुत्रा करती है बच्चे को पालने में तो बहुत कष्ट होता है सब माता को पता है फिर यदि बच्चा बड़ा होके कमाता है और माता कुछ बोलती है कि मुझे यात्रा करने के लिए पैसा दो मुझे आत्रा करनी है या मेरे शरीर का अपरिशन कराना है तो उसके लिए पैसा दो तो उसका अधिकार है मांगने का क्योंकि उसने करतव्य का पालंग किया है तो पहले करतव्य बाद में अधिकार अधिकार मांगना मांगना नहीं चाहिए वह अपने आप मिल जाएगा करतव्य करेंगे पूरा तो अधिकार खुद ही मिल जाता है कुछ मांगना नहीं पड़ता है इसी प्रकार भगवान की भी सेवा करेंगे तो आपको स्वहम मिल जैसे हमारे पास कुछ है वैसे दूसरे के पास भी कुछ है तो उसकी संपति छीन लेना या चुकी पशुप बोल नहीं सकता है तो उसको मातिक खा जाना यह सब नहीं होना चाहिए राजा या प्रशासक भगवान के इच्छित प्रबंध की देखरे करने तो उनका प्रतिलिदी होता है अतये उसे युदुष्ठीर महराज या महराज परिक्षित के समान मानने व्यक्ति होना चाहिए ऐसे राजाओं को विश्वपर्शास करने का ज्यान था पूरा पूरा उत्तराई तो प्रामानी गुरु से प्राप्त होता है हर जगा गुरु होते हैं एक व्यक्ति मान लेजिया स्कूल में पढ़ता है उसको अलग गुरु मिलते हैं लेकिन जो व्यक्ति अनपड़ है न वो भी गुरु बना सकता है कुछ ऐसे लोग होते हैं जो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होता है फिर भी बहुत स्मार्ट होते हैं बुद्धिमान होते हैं कभी-कभी घर के भी सबस्वस्य हो सकते हैं बहुत बुद्धिमान व्यक्ति का संग करना चाहिए फिर हमारा विचार उपर उठता है इस प्रकार प्रामानिक गुरु ढूनने की आवश्रक्ता है कल हम लोग चर्चा कर रहे थे तो आज कल एक व्यक्ति हैं इस पर यूट्यूब पर और सब जिगार रहते हैं उनका नाम है सद्ध गुरु तो बहुत लोग उनको पसंद करत प्रामानिक गुरु प्रामानिक गुरु किसको कहते हैं जो परंपरा में आरहे हैं ऐसे मैंने एक का नाम लिया ऐसे बहुत लोग होते हैं जो प्रामानिक गुरु परंपरा में नहीं आते हैं, उनसे ज्ञान प्राप्त करने से कुछ नहीं होगा, मगर अर्जुन युदिश्टीर और ऐसे अच्छे अच्छे बहुत राजा हैं, जिनके प्रामानिक गुरु हुआ करते थे, जो उनको उसके अधार पर वो राज्ये चलाते थे, फिलहाल में एक गुरु थे, चानक या पंडित, वो भी अच्छा ज्ञान देते थे, ब्रामान थे वो, इसी तरह आप जानते हैं, अकबर का एक बहुत ही होश्यार रेखती था, बीरवल, जो अकबर को अच्छी शिक्षा देदा उनके दर्बार में नौरत्न थे, नौरत्न यानि नाइन डिफरेंट डिफरेंट काइंड अफ तिंग्स है, जैसे कि कोई अधिसीन में एक्सवर्ट है, वो एक रतन हो जाएगा, कोई गहना जेवर की परक है किसी को वो एक रतन हो जाएगा, कोई संगीत बहुत अच्छा तो गुरू सोच समझ के बनाना होगा और गुरू से ज्ञान प्राप्त करना होगा गुरू शिक्षा देते हैं अभी तुम्हें क्या करना चाहिए तुम्हारा क्या करता हुए है इत्यादी तो फिर वो ऐसा राजा अच्छे तरीके से विश्व पर शाषन कर सकता है लेकिन समय समय पर भौतिक प्रकृति के निम निगुन पमोगुन के प्रवाव से राजा या शाषक बिना किसी ज्ञान उत्तरदाईत्र के सत्रा रूर हो जाते हैं और ऐसे मुर्ख प्रशाषक अप केरी जमाने में तो वोटिंग जो हो रही है जो आजकल का समय चल रहा है जिसमें कि लोक तं तंत र इसको बूत रहते है लोक तंत्र يनी जिस व्यक्ति को ज्यादा वोट मिले, वो व्यक्ति स्टाशन करेगा, तो ज्यादा, खाली नंबर देखा जा रहा है, क्वालिटी नहीं देखा जा रहा है, कि हाँ ये व्यक्ति बुद्धिमान होना चाहिए, ये व्यक्ति बहुत कर्मट होना चाहिए, इंटेलिजन होना चा लेकिन वो जो वोट देने वाला है उसको पता तो होना चाहिए कि किसको दें वोट, अगर उसको पता नहीं है वो क्या करेगा गलत व्यक्ति को वोट ले देगा, गलत व्यक्ति गलत तरीके से वोट ले लेगा, कभी छीन के, कभी हड़प करके, कभी कुछ लोब दे कर, प्रल स्वार्थ के लिए करेंगी ऐसा होता है व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए उसी में एक पशू हत्य भी है इसका परिनाम यह होता है कि आज पूरा वातावरन अराजकता और विशाक कत्वों से दूर्शित हो जाता है पूरा पहले के जमाने में बहुत ऐसे राजा हुए हैं जो तो अपने पिता को बंदी बना करके कैद खाने में डाल दिया और राजा बन गया मुसलमान के राजी में ऐसा देखा गया है अपने पिता को ही बंदी बना लिया पिता गदी पर से हटता नहीं है और पूत्र को पिता के अंदर में कारी करना नहीं है तो पिता को या तो पता है इसे लिए तो प्रधानमंत्री होता है वो राजा के पतनी से विवा कर लेता है राजा को या तो जान से मार देता है या तो बंदी बना कर-के कैद खाने में डाल देता है पुत्र अपने पिता वहां से निकलना उसके लिए असंभव वहीं मृत्यी हो जाती है उसकी यह मूर्ख व्यक्ति का कारिया बुद्धिमान व्यक्ति जो है वो सोचेगा क्या है यह जीवन कितने दिन का है हम इतना गलत काम क्यों करें इतना गलत काम करके सारी संपत्ति हड़प करके भी तो मर ही ज सकता है फिर वो क्या करता है पश्वों की तरह व्यक्तिकत स्वार्थ के लिए मूर्ख प्रशाशक अपने व्यक्तिकत स्वार्थ के लिए पश्वों की तरह रहते हैं और अराजकतासा कौन पसंद करेगा वैसे राजा को बताईए कंस को को कोई कहता है कि हमारे देश में कं राम राज होती तो इसलिए लोग कहते हैं राम राज हो जाये लेकिन रावन राज नहीं बोलेगा किसी के बेटी को उठाके ले आएगा रावन अपने महल में लाके रख लेगा किसी सादू महात्मा को मारेगा जान से मार देगा बलमुत्र विसरजित कर देगा उसके यग्ये में कौन बोलेगा रावान राज हो जाए बताईए तो राम राज हो जाए तो राम राज होने के लिए तो जनता को भी तो होश्यार बनना पड़ेगा, जिसको हम बठाते हैं गद्धी पर, तो कौन व्यक्ति बैट रहा है, उसमें क्या दुर्गुण है, ये परकना पड़ेगा, हमें थोड़ा सा कुछ लोग दे दिया और हम उसको वोट दे दिये, तो फिर तो वही हो जाएगा, रावन राज हो जाएगा, हमें थोड़ा दो-चार हजार का कुछ सामान दे दिया, हम उसको वोट दे दिये, और जो सत्ता पे बैठना चाहते हैं, वो इसी के लिए देते हैं, मुर्ख जनता को बेकूब बना करके, वोट ले करके, और उनको कुछ हजार दे देंगे, और अ गलत बात है, फिर पूरा देश सफर करता है, पूरे देश में प्रॉब्लम आता है, पूरा विशाक्त हो जाता है, विशाक्त तत्वा, गलत व्यक्ति राज करने लग जाते हैं, तो समाज और व्यवस्था सब जगह फेल जाती है, समाज में, पुलिस करप्ट, शाशक करप आईएस करप्ट, IPS करप्ट, डॉक्टर करप्ट, सब जगत करप्शन हो जाता है, घूस चलता है, मानो समाज में भाई भतीजावाद, घूस, धुखादड़ी, महामारी, इसके कारण दुरभेक्ष, रोग, युद्ध, इस परकार अन्य उद्विग्न कारी तत्वों की कि अमेरिका की जनता अच्छी है और इंडिया की खराव है, सब जगह की जनता एक जैसी है, लेकिन कहीं पर टाइट करके रखा है, कहीं पर लूज छोड़ा है, बस यही फरख्या, और कुछ नहीं, करप्शन सब जगह हो जाएगा, तुरत, इसलिए जो विवस्था होती है वो मजबुत होनी चाहिए, जगञान होना चाहिए, सब को भगवान का जगञान देना पड़ेगा, अच्छा भगवान का जगञान अगर देना शुदू करते हैं, तो बीच में माया देवी चली आती हैं, परिक्षा लेने के लिए, और माया देवी अपना प्रलोबन कि एक कामिनी और एक कंचन ये दो में तो बड़े-बड़े सादु महात्मा फच जाते हैं सत्य बात है एकदम सत्य बात है दो चीज बहुत डेंजरस है कामिनी और कंचन तो शिक्षा देने के साथ हमेशा होश्यार रहना पड़ता है कि हम गलत दिशा में ना चले जाएं भक्ति तो कर रहे हैं फिर भी गलत दिशा में ना चले जाएं ये बहुत आवश्यक है तो श्री भगवान के भक्ति या शुद्धालू लोगों को सभी प्रकार से दंडित किया जाता है यह उनकी बारे में हो रही है जहां पर अराजकता फैल जाती है यानि कि पावर में गलत आदमी आ जाता है शाशन करने वाला व्यक्ति गलत होता है तब क्या होता है भक्तों को कष्ट देते हैं वो लोग और यह समस्त लक्षन इस बात के सूचक है कि धर्म की स्थाप अपना करने तथा कुषाशन का विनाश करने हैं लेतरी भगवान अवतार लेने वाले है स्रिमक्त भाग्वतम में भी इसकी फुर्णी हुई है जब देखते हैं भगवान कि मैंने सादू भेजा, संत भेजा, ग्रंत भेजा, खुद भी मैं मंदिर में खड़ा हूँ, बैठा हूँ, परन्तु फिर भी समाज में सवस्या है, और हमारे भक्त बहुत कष्ट काट वह हैं, तो फिर भगवान प्रकट हो जाते हैं, और भगवान जब प्रकट होंगे, तो छोटा छोटा कारी नहीं करेंगे, बड़ा बड़ा कारी करेंगे, मार देंगे सब को जान से, रामन को मार देंगे, शिशुपाल को मार देंगे, कंस को मार देंगे, सब को मार देंगे, क्यों? प्यूंकि ऐसे छोटा कार्य करने के लिए भगवान तो आते नहीं छोटा कार्य है तो भगवान किसी को जो बिसको भेजते हैं उससे हो जाएगा तो भगवान तब आते हैं तो श्रीभगवान तब बहुतिक गुणों से रंच मात्र भी प्रभावित हुए वे बिना अपने दिवय रूप में प्रकट हो जाते हैं। वे अपने शिष्टी के राज्य को सामान अवस्ता में रखने हैं। तुही अवतरित होते हैं। विश्नु भगवान का कार्य क्या है ? विश्नु भगवान का कार्य है व्यवस्ता करना, maintain करना। तो विवस्था या maintenance जो है इसी को कहते हैं चीजों को जगा पर रखना, सही चीजों को सही जगा पर रखना सही व्यक्ति को गदी पर बिठा देना गलत को, थोड़ा बहुत जो गलत है उसको भगवान मौका देते हैं जो नहीं सुधरता है उसको बोलते हैं खतम क्योंकि अगर ये रहा तो मैं बार बार तो अवतार लूँगा नहीं अभी इसको जड़ से समाप्त कर दूँगा तो फिर बहुत दिनों तक वस्था अच्छी चलेगी लेकिन अगर इसको छोड़ दूँगा तो बस दो-चार साल के अंदर फिर से मुझे आना पड़ेगा क्योंकि ये जो उत्पाती व्यक्ति है पुरे समाज में कूव ववस्था फैला देगा इस उत्पाती व्यक्ति को मारना जरूरी है इसलिए उसको मार देते है ऐसी बात होती है सामान ने अवस्था यह है कि प्रत्य ग्रह के निवासियों की सारी अवशक्ताओं की पूर्ति के लिए भगवान दोरा प्रबंध होता है वे प्रामानिक शास्त्रों में वर्नित विदी विदानों का अनुसरन करके सुख पुरवक रह सकते हैं अंत मुक्ष भी प्राप्ट कर सकते हैं और मुक्ष प्राप्ट करने के लिए अपनी वैधानिक विद्टियों को संपन कर सकते हैं इस भातिक शगत के स्षिष्टि नित्य बद्ध जीवों की मनमानी की इच्छाओं की पूर्ति के लिए वैसी ही कि जाते जिसे शरार्ती लड़कों के हाथ में खिलोने पकड़ाती है जाते हैं, देखिए भगवान उन्होंने बहुत सारे लोक बनाये हैं, बहुत सारे लोक बनाये हैं, चवदा भूवन, उपर के लोक, नीचे के लोक, बीच के लोक, लेकिन लोगों को शांती नहीं है, अगर भक्त कोई सोचता है कि हमको शांती से जब करने दो, तुम अपना काम करो, हम अपना काम करते हैं, कोई तकलीफ मत दो किसी को, तो ये तो भक्त जो अच्छा भक्त है वो करेगा, और दूसरे क्या करेंगे, अच्छा, ये व्यक्ति न काम जब कर रहा है कि यह नौन विज नहीं खा रहा है इसके जीवन में बहुत शांती है क्यों शांती है इसकी शांती को हम बंग कर देँगे कुछ माताइय सी kombin है यह हम करत दोख का तुमको खाना पबदेगा तुमको हropri खाना पड़े चाय पी और तुम भी, ऐसे भी लोग होते हैं, तो यहां पे कह रहे हैं कि हर वेक्ति को हर लोक में भगवान ने भरपूर मात्रा में सुविधा दिया है, जो चंद्र लोक में हैं, उसको चंद्र लोक में रहने के लिए सब कुछ सुविधा है, जो सूर्य लोक में हैं, उसको तो सुर्य लोग में रहने के लिए सबशुवदा दे गई है। जो धर्ती पर हैं, उनको धर्ती पर सबशुवदा दे गई है। पर भ्यक्ति को सुनना निय भ्गवाण की बात है। मन मानी कर दो हैं। वो सुखवु पुर्वक जी सकता है वहाँ और जी करके भगवान के वैवस्था के अनुसार मुक्ष भी प्राप्त कर सकता है भगवद्धाम भी जा सकता है परन्तु जो उत्पाती होते हैं वो ये सुनना नहीं चाहते हैं करना नहीं चाहते हैं यहां पर लिखा इस बहुतिक जगत की श्रिष्टी नित्य बद्ध जीवों की मनमानी इच्छाओं के लिए वैसे ही की जाती जिस प्रकार शरार्ती लड़कों के हाथ में खिलोने पकड ला दियाते हैं तो जो जीवात्मा है वो कहते हैं कि नहीं नहीं हमको तो मालिक बनना है हमको तो राजा बनना है जैसे कृष्ण बहुत बहुत तुम जाओ ट्राइ करो, खिलो ना पकड़ा है, ये भौतिक जगत जो है, खिलोने के समान, अने था भौतिक जगत की कोई आवशक्ता नहीं थी, एकदम सत्या, भौतिक जगत की कोई आवशक्ता नहीं है, क्या आवशक्ता है, आप बताईए, यदि पूने का हर व्यक्ति सज सज्ञन हो जाएयँ कि एकदम सज्जन है विल्कुल सज्जन है आodel तो ट्राफिक पॉलीस की बी जरूरत नहीं पड़ेगी सारी गाडि अपने आख चलेंगे रस्ते पर और पुलीस की भी जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हर व्यक्ति सुधरा हुआ है और जेलगी भी जरूद नहीं पड़ेगी क्यूँ पड़ेगी जेलगी जरूद बताइए जेल में तो तभी रखा जाता है जब कोई व्यक्ति अब यहाँ पे इस दुनिया में कोई किसी का मडर कर रहा है कोई किसी का रेप कर रहा है कोई किसी का धन लेके बंदुख दिखा करके धन लेके जा रहा है तो उस वेक्ति को अगर जेल में नहीं रखेंगे, बंद करके नहीं रखेंगे, सजा नहीं देंगे तो कितना दिन आदमी जी पाएगा यहां बताईए तुरत में समूचा, शहर और समूची पृत्वी नर्क बन जाएगी तुरत इसलिए क्या किया जाता है? वैसे लोगों को जेल बेर रखायता है वैसे लोगों के लिए कानून है, व्यवस्था है, पुलीस है वैसे लोगों के लिए इतना खर्चा होता है देश का, अभी आप सोचिए खुदी अगर हिंदुस्तान और पाकिस्तान में लड़ाई नहीं हो दोनों प्रेम से रहें, तो बॉर्डर पे इतना जो करोडों रुप्या खर्चा होता है करने की जरुवत है? नहीं, ना हिंदुस्तान को, ना पाकिस्तान को किसी को जरूरत नहीं खर्च करने की लेकिन बॉम बारूद पिश्टल सब कुछ लगा करके करोडों करोडों रुपया खर्चा हो रहा है किसलिए सुरक्षा विवस्था के लिए इसी तरह देश के अंदर करोडों रुपया किसके लिए खर्चा हो रहा है पुलीस ट्राफिक रेलवे पुलीस यहां पर पुलीस गाउं में पंचायत कॉर्पोरेशन सब जगह कारण अच्छे लोग कम हैं बूरे लोग ज्यादा हैं और बूरे लोग बदमाशी करेंगे और यदि विवस्था नहीं रही तो अच्छे लोग का जीना भी मुश्किल कर देंगे इसलिए इतना करना पड़ रहा है यदि सब अच्छे हो जाएं तो जेल की भी जरुवत नहीं पुलीस की भी जरुवत नहीं क्राइम पुलीस की जरुवत नहीं ट्रैफिक पुलीस की जरुवत नहीं और CBI की जरुवत नहीं, RAW की जरुवत नहीं, कोई डिपार्टमेंट नहीं चाहिए आप सोचिए, अभी आप सोचिए, जो उपर के जगत हैं, जैसे सत्य लोग है सत्य लोग है, ब्रह्मा जी का जगत है, तपो लोग है वहाँ पे क्या जेल और ट्राफिक पोलिस होता है, नहीं वहाँ वैसे ही लोग होते हैं, पूरे, उस लोग में सारे लोग, जो रहते हैं बहुत कम लोग रहते हैं, और जो रहते हैं, सब रिशी मुनी बढ़ी, जैसे ब्रिगू मुनी है ऐसे रिशी मुनी रहते हैं और सब एकस्थान पर बैट के दियान में मगन रहते हैं कहीं पर नारद मुनी और चार कुमार बैट के कथा कर रहे होते हैं कहीं शिव जी पारवती माता को भगवान की कथा बता रहे होते हैं वहाँ पे क्यों ट्रैफिक पुलिस चाहिए, क्यों जेल चाहिए, खुछ भी जरुवत नहीं है, यहाँ दुष्ठ विक्ति हैं, इसलिए यहाँ जेल चाहिए, यहाँ क्या करते हैं लोग, जब यह लोग देखें, लेकिन जब यह भगवान की अनुमती के बिना विज्ञान क कि तथा कतित शक्ति द्वारा अवैद रूप से संसाधनों का दोहन करने हितों उनुमत होटते हैं, और वो भी केवल इंद्रेत रिप्ति के लिए तब आतताईयों को दंड देने तब शर्धालूं की रक्षा करने के लिए भगवान को अवतरित होना पड़ते हैं, तो बरबाद हो चुका है, बरबादी हो गई तो बरबादी को क्या करना है? वापस सिस्टमाटिक बनाना है, तो जिस जगत में, इसी भौतिक दुनिया में जो उपर के लोग हैं, एकदम उपर के लोग हैं, जन लोग, तप लोग, सत्य लोग, वहाँ पे कूब विवस्था नह पर जाला है, स्वर्ग में सुरा, सुंदरी, नंदन, कानन, क्या-क्या बहुत कुछ है, तो वहाँ पे सब जाना चाहते हैं, एंजॉय करना चाहते हैं, मगर जन लोग और तप लोग इसमें तपस्या करने के लिए लोग जाते हैं, जिसको भौग करना है, वह स्वर्ग तक ह जाता है, जिसको भोग नहीं करना है, तपस्या करनी है, वो उपर के लोकों में जाता है, तो उपर के लोकों में उत्पात नहीं है, इसलिए बहुत बार ऐसा प्रलह होता है, जिसमें नीचे के सारे लोग समाप्त हो आते हैं, मगर उपर के जन लोग, तपलोग, यह सब समाप तो नहीं होते हैं, यह रहते हैं, ठीक है? तो आज हमारा क्लास यहीं पर रोकेगा, अभी जो बचा हुआ है, इसको हम कल करेंगे, शुलपरपात की जय, शिमत भगवत गीता की जय, निताई कौर क्रमानन्दे, हरी हरी बोल,